इस वीडियो में हम बात करेंगे कि IPC का सेक्शन 498 ए के तहत केस कौन कर सकता है, क्या एक मैरिड वुमेन ही 498 ए का केस कर सकती है। इसी के फेवर में सुप्रीम कोर्ट ने एक अहम फैसला भी सुनाया है। इस केस का टाइटल था पी शिव कुमार वर्सेस स्टेट और इस केस की सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस बी आर गवई और जस्टिस विक्रम नाथ की बेंच कर रही थी। दोस्तों, जो IPC का सेक्शन 498 ए है उसका मिसयूज इस देश में बहुत ज़्यादा होता है। IPC के सेक्शन 498 ए को ऐसी महिलाओं की रक्षा करने के लिए बनाया गया था जो कि दहेज हत्या या क्रुएल्टी या किसी भी तरह के अत्याचार का सामना करती है, उन्हें बचाने के लिए इस इस धारा को बनाया गया था। इसका मेन पर्पस था दहेज जैसी कुप्रथा की वजह से होने वाली क्रुएल्टी को दूर करना और महिलाओं को प्रोटेक्शन प्रदान करना। तो बेसिकली ये जो धारा है मैरिड महिलाओं के लिए है जो कि ससुराल में किसी भी तरह के अत्याचार को सहती हैं, तो इस धारा का इस्तेमाल करके वो अपना बचाव कर सकती है। सुप्रीम कोर्ट में जो केस आया था उसमें एक महिला ने अपने पति के खिलाफ IPC के सेक्शन 498 ए और डावरी एक्ट के सेक्शन 3 और 4 के तहत कंप्लेन को दायर किया था, जिसमें कि पहले मद्रास हाई कोर्ट ने सुनवाई की थी और सुनवाई के दौरान उन्होंने दोनों की मैरिज को इलीगल पाया था, यानी कि ये जो महिला थी उसके पति के साथ जो उसकी मैरिज हुई थी वो वैलिड नहीं थी। और वैलिड मैरिज के रिलेशन में मद्रास हाई कोर्ट ने एक famous case Shivcharan Lal versus state of Madhya Pradesh के केस पर भरोसा जताया था और IPC के सेक्शन 498 ए को रद्द कर दिया था, जिसमें उन्होंने ये कहा कि जब मैरिज ही इलीगल है तो IPC के सेक्शन 498 ए के तहत कंप्लेन को भी दायर नहीं किया जाएगा। जिसका मतलब ये हुआ कि इस धारा का इस्तेमाल सिर्फ वही महिला कर सकती जो कि शादीशुदा होगी। लेकिन फिर ये मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचता है और सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस बी आर गवई और जस्टिस विक्रम नाथ की बेंच ने कहा था कि दोनों के बीच मैरिज तो इनवैलिड थी, इसलिए IPC का सेक्शन 498 यहाँ पर लागू नहीं हो सकता। और रही बात दहेज निषेध एक्ट के सेक्शन 3 और 4 की, जिसमें कि ट्रायल कोर्ट ने एविडेंस को इन्वेस्टिगेट करके ये पाया था कि वो महिला दहेज के आरोपों को भी कोर्ट में प्रूफ नहीं कर पाई थी, इसीलिए हाई कोर्ट ने इस केस में आरोपी को बरी कर दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने अपने इस फैसले में कहा कि वो हाई कोर्ट में जो आरोपी को बरी करने का फैसला है उसको रद्द कर सकती है, बशर्ते उसके खिलाफ कोई सबूत होना चाहिए। लेकिन हाई कोर्ट का फैसला यहाँ पर सही था, क्योंकि महिला ने जो अपने पति पर आरोप लगाए थे वो बेबुनियाद थे, वो उनको ट्रायल कोर्ट में प्रूफ नहीं कर पाई थी, इसीलिए ट्रायल कोर्ट और हाई कोर्ट के द्वारा दिए गए जो फैसले थे सुप्रीम कोर्ट ने उसको सही पाया। और IPC का जो सेक्शन 498 ए है वो तभी लगाया जा सकता है जब मैरिज पूरी तरह से लीगल हो। होप कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।